हेलो फ्रेंड्स मैं विकास चुत्रवेदी आपके अपने यूट्यूब चैनल बेली नॉलेज गयन में हाधिक स्वागत करता हूँ सब्सक्राइब करते हैं चलिए पढ़ते हैं पहले विशन की और एस्क्रीम कौन फुल और आइस्क्रीम एविग रेडियस फाइब सेंटीमेटर और हाइट 10 संटीमेटर एक आइस्क्रीम कौन है जो आइस्क्रीम से फूरी भरी हुई है ठीक है जिसका हेविंग रेडियस फाइब सेंटीमेटर आइस्क्रीम जो आइस्क्रीम भरी हुई है उसका रेडियस है फाइब सेंटीमेटर जो आइस्क्रीम भरी हुए उतने का मींस जो हेमिस्पेयर से बन 10 cm जैसा की फिगर में दिख रहा है आपको यह कहा है उसने केल्किलिट दा वॉल्यम आइस्क्रीम का वॉल्यम निकालना है वॉल्यम आइस्क्रीम कितनी है इसके अंदर वह वॉल्यम निकालना है प्रोवाइड देर इस वॉल्यम आइस्क्रीम निकालेंगे तो क्या करेंगे टोटल आपका वन पार्ट उसमें से बच जाएगा अन्फिल्ड पार्ट ठीक है तो वन माइनस बच जाएगा पार्ट बच जाएगा फाइब भाई सब्सक्री ठीक तो फॉल्यम आपके निकालने के लिए बन माइनस बन वैऎ शिक्स इन्टु इन्टु सॉमाप वॉल्यम को क्यूल का वॉल्यम और है मिज्दि का वॉल्यम दौनओं का वॉल्यम हम निकालेंगे सम करेंगे ठीक है इन्टु 5 by 6 ठीक तो हो जाएगा 5 by 6 sum of volume of cone 1 by 3 pi r square h plus hemisphere का cube 2 by 3 pi r cube value put करेंगे 1 by 3 pi r square common ले लेंगे h plus 2 r बच जाएगा सभी की value put कर देंगे ठीक है h का value 5 है height 5 कौन हेमिस्पेर में ठीक है और आपको r दिया था 5 ठीक है यह लगा दिया calculate करेंगे तो आपका answer आजाएगा 327.4 cm की याज़ा volume of cube ठीक है तो क्या किया हमने सबसे पहले वाल्यम आश्क्रिम निकालने के लिए जो बन्वाइश पार्ट अन्फिल्ड पार्ट दे रखा था उसको इंटू किया sum of volume of corn and sum of and volume of hemisphere ठीक है दोनों के values लगाए और answer आए चलते नेक्स्ट क्यूस्टन पर marvel of diameter 1.4 cm are dropped into a cylindrical beaker of 7 cm एक 7 cm डाया का एक beaker है जसमें कुछ पानी भरा हुआ है उसमें कुछ drop marvels डाले गए जो 1.4 cm के marvels है ठीक है find the number of marvels इसमें यह पता करना है कितने number of marvels इसमें कितने marvels डाले गए जिससे की पानी जो हो गया 5.6 cm रेज हो गया ठीक है तो हाइट हो गया आपकी इसलिंडर बीकर की 5.6 cm सेंटीमेटर ठीक वैन अ मार्वल आ ड्रॉप इंटो बीकर फिल्ट पार्सली बिल वार्टर वार्टर रेज्ट इन दा बीकर मार्वस डाले जाएंगे पानी में तो पानी का रेज पानी का जो उचाही हो बड़ेगा वार्टर लेवर रेज हो किसके पानी जो अंदर है उसके वालिय觉 और घुष आहर जाए श्युक्र आर हो गया 7 थीक तो हमें प्ता है सेंटीडल गार का हैट डाइमेटर 7 है तो इसलिंग्लॉप Homebook सेंट तीप Fr का हाइट डायमेटर है 1.4 हाइट हो गया 1.4 वाइट रेवल का जो हाइट रहे हुआ 15.6 वो एंशन्टिकल भीकर का हाइट हो गया 5.6 नंबर आफ वो स्पेरिकल बॉल्स निकालना है तो नंबर इस पर वह बॉल्म एक्वब्र एक्वल्टु वॉल्म उबाटर रहे डिंदा स William was stimulus भॉल्स यह कहा था एक ववाटर रिस्ट वही हमने लगा दिया तो नमबर परिकल बॉल क्या होगा एन बॉल्म उप नमबर आफ बिव गवार फिसकर बैले बॉल्म आइक का निकालते हैं तो यह होता के वल यह कि नमबर आफ का निकालना है कहीं सारे का तो एन इंटू करना पड़ेगा इकॉल टू पार्टर लेवल का तो से लिंडर बीकर का वॉल्म हो गया सिलिंडर का पाई आर स्क्वाइर एच जैसा कि सिलेंडर का वॉल्यम होता है वेल्यूस पुट करें हमने इसकी वेल्यू पॉइंट सेवन यहां लगा दी पॉइंट सेवन और इसके आर की वेल्यू है 3.5 मतलब सेवन वाई टू और हाइट है 5.6 जीक एन निकालेंगे तो सारा कुछ हमने ट्रांसफर कर लिए दर औ 150 मतलब 150 मार्वल से पानी में डाले जाएंगे जिस्ते की वाटर लेवल हो जाएगा 5.6 संटीमेटर ओके बढ़ते हैं नेक्स्ट कुस्चिशन पर तू सॉलिड कौन ए एंड बी प्लेज जिन्ना सिलिंड्रिकल ट्यूब आ संटो न, दो कौन है शॉलिड's ठीक है तो फॉलिड कौन है हॉलो कौन नहीं है दो सॉलिड कौन है जिसको एक । की अंदर फिक्स्ट जो सिलिंद्रिकल ट्योब के नंदर डाला गया दारेशियो ऑफ यह वाल्युम कम कि करते हैं ढिया है तो बश्चियोग निया है तो कित उल्क बंक इंटाव मुऔर अप 6 निकालना है आपार रिमेनिंग पॉर्शन वाल्य निकालने है एक तो तो हमको तू रेशियो बन में इसकी यह तीक और रेडियस दिया है हमको तो 6 cm फिगर में जैसा दिया है उपर कुष्चन में फिगर भी सके साथ दिया है इसका रेडियस मतलब डायमेटर है 6 रेडियस हो जाएगा 6 लगा दिया है और पाई से पाई कैंस पाई कैंस बन भाई 3 गैंसर आर वन स्कॉयर आपका 3 आटी स्कॉयर भी आपका 3 क्योंकि डायमेटर दोनों का क्या था दायमेटर 6 ही था दायमेटर 6 था दोनों का रेडियस 3 ही होगा ठीक है तो लगा दिया हमने h1 अपन h2 यहां से वैल्यू कलक्रेट किया तो आ गया 3 स्कॉयर 3 स्कॉयर कैंसल h1 अपन h2 इकल टू रेशियो बन रन हो गया h1 इकल टू 2 h2 अब हमें यह पता है कि टोटल जो हाइट है वो 21 है टोटल जो हाइट है वो 21 है तो h1 प्लस h2 क्या है 21 h1 प्लस h2 क्या है 21 वही हमको दे दिया है ठीक है h1 प्लस h2 क्या है 21 अब h1 का वैल्यू हमको यहां से पता है तो h1 यहां रख देंगे हम 2s2 h2 प्लस h2 इकल 21 3s2 21 s2 आ गया 7 अब h1 कैलकुलेट करेंगे एकदम क्या है हमें h1 था h2 के टर्म में अब h1 क्लियरली जानेंगे तो क्या हो जाएगा 21-7 14 हो गया और दौनों कोन की हीटि हमें पता चल पूशन गी एक 7 और 14 सिप्ट दोनों कूण का हम निखालेंगे वॉल्यों क्यों निकालेंगे outta करनों के हम से क्या पूछा है ऐसे एम से पूछा है remaining portion का यह मोर्मेनिंग पूरिशन कテ Venture诉ंदय को कब निकलेगा टोटल में यह से इन धूनों के वॉल्म को माइनस कर दएंगे तब निकलाया है थो और बहुत पता होना चाहिए चाहिएए दौनों यह एनिकल के आजाएगा 66 स्क्वाइर और यह निकल के आजाएगा बन 32 संटिमीटर क्यों और यह भी 166 संटिमीटर क्यों कि रेमेनिंग पोरशन का एडिया निकालनी के लिए हम अ कि वोलम्स स्लिंडर माइनस बॉल्म और टू कॉर्ण ठीक वायारस क्या माइनस 132 माइनस 66 वैल्यू रख देंगे इसमें एज का वैल्यू भी थर्ट री था आर्थ री था एज आपका 21 था क्योंकि प्रोटल सिलेंडर जो था वो 21 था यह इसका हाइट कैल्कुलेट करेंगे तो आ जाएगा 396 सेंटिमीटर क्यों ओके फ्रेंड्स कुछ अच्छे लग रहे हों तो जरूर सब्सक्राइब करें और लाइक करें शेर बहुत करें थैंक यू